कभी ख्याल नहीं आया यार कि बस पाकिस्तान छोड़ देना है, कहीं बाहर जाके सुकून से रहता हूँ।
जीना यहाँ मरना यहाँ।
यानी कि पाकिस्तान आप नहीं छोड़ के जाने अब
कोई और ही छोड़ेगा, मैं तो नहीं छोड़ता। जो नेगेटिव पहलू हैं उनको ना देखा जाए, पाकिस्तान के लिए इज्जत कमाई है उस पर गौर किया जाए।
थोड़ा सा तो आपको गरूर होता होगा।
अस्तगफार।
अगर rahat fateh ali khan कह देना कि भाई मैं पाकिस्तान छोड़ के जा रहा हूँ, पाकिस्तान की इकोनॉमी को धचका लगेगा।
हिंदुस्तान में आप rahat fateh ali khan को, शफ़क़त अमानत अली को, atifaslam को आने नहीं देते। हम अपनी शादियां जो है वो बाहर रखेंगे ताकि हम वहाँ पे इनको बुला सकें।
राहत भाई, जब लोग एक्सीलेंस अचीव करते हैं ना तो उनके ख़यालात भी बहुत बड़े हो जाते हैं। ये मैं आप, आपसे नहीं, मैं ऑडियंस से बात कर रहा हूँ। बहुत बड़े ख़यालात हो जाते हैं उनके, और इसकी मिसालें भी हैं। कुछ लोग और एक्सीलेंस अचीव किए, उन्होंने पाकिस्तान छोड़ दिया। उन्होंने कहा नहीं यार, अब तो हम बाहर के मुल्क में भी इतनी बड़ी ज़िंदगी गुजार सकते हैं कि हमें ज़रूरत ही नहीं है, प्यार भी मिल सकता है वहाँ पर। आपको कभी ख्याल आया इस तरह का कि यार अब पूरी दुनिया जानती है यार, ग्लोबल सेलिंग आर्टिस्ट हैं आप, पाकिस्तान के सेलिंग आर्टिस्ट नहीं है, India के selling artist, global selling artist हैं। कभी ख्याल नहीं आया यार कि बस पाकिस्तान छोड़ देना है, कहीं बाहर जाके सुकून से रहता हूँ, सड़क पे आप नहीं निकल सकते, सड़क पे निकले तो हज़ारों फैंस, फिर हज़ारों फैंस वो जो जिन्होंने सेल्फी ना ली तो गुस्सा भी करेंगे।
आदिल भाई,
पर्सनल लाइफ तो है ही नहीं,
जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ।
यानी कि पाकिस्तान आप नहीं छोड़ के जाने वाले।
नहीं, कोई और ही छोड़ेगा, मैं तो नहीं छोड़ता।
अब अब ये सोचें ज़रा कि ये ये होती है पाकिस्तानियत। और राहत भाई मेरे ख्याल से हमारे लिए तो बहुत फ़ख्र की बात है, और मैं तो इस बात पे फ़ख्र करूँगा कि यार एक ऐसा बंदा जिसके पास अब सब कुछ है, जिसको गोरे भी जानते हैं, काले भी जानते हैं, इंडियन भी जानते हैं, पाकिस्तानी भी जानते हैं, हर बंदा उस बंदे को जानता है। वो बंदा कह रहा है कि मैंने अपने मुल्क में रहना है, इस मुल्क के लिए ग्रैमी लेके आना है, मैंने इस मुल्क के लिए और बड़े बड़े अवार्ड्स लेके आने हैं। तो राहत भाई मेरे ख्याल से आ, हमें क्या करना चाहिए एज अ ऑडियंस आपके लिए, आपकी कदर कैसे करें?
मेरी <laughs> कदर ऐसे करें कि जो नेगेटिव पहलू हैं उनको ना देखा जाए। जो मेरा पॉजिटिव काम मैंने बहुत किए हुए हैं, अल्लाह का शुक्र है कि मैंने बहुत अच्छे अच्छे काम पाकिस्तान के लिए इज़्ज़त कमाई है, उस पर गौर किया जाए तो ये मेरे लिए फ्यूल होगा।
यही फ्यूल है। तो मेरे ख्याल से अब हमें ना एक कैंपेन भी लॉन्च करनी चाहिए कि राहत भाई से राहत वाला हाथ रखवाएं अपने ऊपर, या आपका पाकिस्तान का जो एसेट है इसको कैसे हमने एक्सप्लोर करना है। राहत भाई ने गाना रिलीज़ किया, वो सारी उम्र ट्विटर पे नहीं आए, वो ट्विटर के ट्रेंडिंग पैनल पे हैं, वो इंस्टाग्राम पे नहीं है, वो इंस्टाग्राम के ट्रेंडिंग पैनल पे हैं, वो फेसबुक के ट्रेंडिंग पैनल पे हैं, वो तो राहत भाई यार थोड़ा सा तो आपको गरूर होता होगा यार, ना करें
अस्तगफार, मैंने कभी तो मैंने खुद चलाया नहीं यार।
यार। हम कह रहे हैं कि हम कह रहे हैं थोड़ा कर लिया करें यार, थोड़ा सा कर लिया करें।
बस आप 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 उस पर हाथ रख दीजिए तो वो चल पड़ना है।
अरे नहीं नहीं, आप थोड़ा सा करें ना, गरूर करें, बताएं कौन है।
<laughs>
जिस दिन जिस दिन मैं एक बात बता रहा हूँ, बड़ी कंफर्म बात बता रहा हूँ, अगर राहत भाई कहीं नहीं जाने वाले, अगर rahat fateh ali khan कह देना, मेरा अपना मानना है कि भाई मैं पाकिस्तान छोड़ के जा रहा हूँ, पाकिस्तान की इकोनॉमी को धचका लगेगा, पाकिस्तान की इकोनॉमी को, क्योंकि राहत भाई जो सरमाया पाकिस्तान से हमने बड़ी कहानियाँ सुनी, रेमिटेंस आ रही है, रेमिटेंस आ रही है, भाई वो एक शो से आते हैं हमारे राहत भाई के। राहत भाई के शोज़ पे लोग रोते हैं, दुनिया मिन्नतें करती है rahat fateh ali khan की डेट्स मांगने के लिए कि Destination Weddings होती हैं, लोग राहत भाई लाइनें लगी होती होंगी।
मैं आप ये बात यहाँ पे कोट करूँगा, Destination Weddings होना शुरू हो गई जब से आ, हम लोग India में हम नहीं गए तो इंडियंस ने, मैं उनको क्रेडिट दूंगा, जितने लोग चाहने वाले, प्यार करने वाले, उन्होंने अपनी Destination Weddings जो हैं वो बाहर के मुल्क में रखनी शुरू कर दी कि वो आप पाकिस्तान, हिंदुस्तान में आप rahat fateh ali khan को, शफ़क़त अमानत अली को, atifaslam को आने नहीं देते, हम अपनी शादियां जो है वो बाहर रखेंगे ताकि हम वहाँ पे इनको बुला सकें।
यानी कि India में डेस्टिनेशन, Destination Weeding का कॉन्सेप्ट हमारे सामने आर्टिस्टों की वजह से आया।
हमारे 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 आर्टिस्टों की वजह से हुआ है।